हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने जा रहे हैं आपके पार्टनर आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, क्या उनके इमोशंस थे, फीलिंग्स थी, क्या कुछ सुबह में जो है एनर्जीज थी उनकी, ठीक है। तो आज की रीडिंग कुछ हम इसी तरीके से करने वाले हैं। तो इसमें हम टोटली देखेंगे आपके पार्टनर की एनर्जीज, ओके। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है और कलेक्टिव है, सो इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मुझे गाइड करें। ओके, अपने पर्सन के ऊपर ध्यान दीजिए आप लोग, अपने पर्सन के ऊपर फोकस कीजिए आप। हो सके तो रीडिंग देखने से पहले आप एक बार उनकी पिक्चर देख लीजिए, अगर पिक्चर है आपके पास तो। गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें angels. Okay okay, so card निकला है यहाँ पे हिडन का कार्ड, यहाँ पे nothing to worry about, fears of coming together, mirror self, soul contracts, you are worthy of love. Bottom of the deck है gratitude, thank you universe, angels हमें गाइड करने के लिए। सो ग्रैटिट्यूड आपके पार्टनर भी शो करते हुए दिखाई दे रहे हैं यूनिवर्स को, अपने ईश्वर को। क्यों? क्योंकि इनका मानना है कि आज ये ज़िंदगी में जो कुछ भी इनको मिला है सब यूनिवर्स की तरफ से है, और चाहे आप मिले, इनकी फैमिली मिले, या इनको जो कुछ भी इनकी लाइफ में मिला है सब यूनिवर्स की तरफ से मिला है, और यूनिवर्स ने इनको जो दिया है खुलकर वो एक्सेप्ट करते हुए ये पर्सन thank you बोलते हुए यूनिवर्स को दिखाई दे रहे हैं।
और ये रीडिंग आप तक पहुंची है तो यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और लाइक भी कीजिए ताकि आप भी यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड दे सके। तो यस, यहाँ जो है कार्ड क्लियर बता रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं यूनिवर्स को काफ़ी ग्रैटिट्यूड शो करते हुए दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा। ये जो पर्सन है आपके ग्रैटिट्यूड इस तरीके से ये करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि कहते हैं ना कि आपसे बढ़कर है ना कोई इनकी ज़िंदगी में नहीं है। यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड इसलिए जो है ये पर्सन शो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा ग्रैटिट्यूड दिखाते हुए पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। यस, या चलिए बात करते हैं अगले कार्ड की। हिडन का कार्ड आया है, पहला कार्ड। तो हिडन का कार्ड क्यों है एंजल्स, हमें गाइड करें, प्लीज़ गाइड करें। कार्ड्स को क्लियर करते हैं, क्यों है कार्ड। The moon की एनर्जी है, सेम एनर्जी निकल के आई है। The fool की एनर्जी है एंड है मेरे पास टेन ऑफ कप्स। ओके, आप लोग देख सकते हैं कार्ड्स, कार्ड्स आपके सामने क्लियर है और हिडन का कार्ड क्लियर बता रहा है कि आपके पार्टनर अपने मन की छुपी हुई बात को छुपाते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने मन में चल रही उलझनों को छुपाते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज सुबह सुबह आपके पार्टनर का माइंड बहुत डिस्टर्ब रहा। ये पर्सन को इस तरीके की एनर्जी आई, यानी कि आप दोनों के रिलेशनशिप में कुछ तो ऐसा है जिसको लेकर के आपके पार्टनर काफ़ी डरते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपसे दूर होने की चाहत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत सी फैमिली दिखाई दे रही है और ये अगर आपसे दूर हो गए, टोटली आपसे नो कांटेक्ट में चले गए, हमेशा हमेशा के लिए चले गए, तो इनके जीवन में वो सुख नहीं रहेगा, वो सुख की घड़ियाँ ख़त्म हो जाएंगी और ये पर्सन बेवकूफ़ियाँ कर जाएंगे। ये पर्सन नहीं जानते हैं कि आपके चले जाने के बाद से या आपके साथ रिश्ता टूट जाने के बाद से इनका फ्यूचर आपके साथ नहीं होने के बाद कैसा होगा। किसी और के साथ फ्यूचर तो जुड़ जाएगा लेकिन दिल नहीं जुड़ेगा, किसी के साथ तन तो जुड़ जाएगा लेकिन मन नहीं जुड़ेगा। यहाँ पे आपके पार्टनर अपनी फीलिंग्स को हाइड करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके पार्टनर अपने मन में चल रही उलझनों को सुलझाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा बेचैन तो है, लेकिन ये पर्सन अपने मन पे काफ़ी काबू, काफ़ी काबू पाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी चल रहा है, ये अनएक्सपेक्टेड हैं। अनएक्सपेक्टेड मैं देख पा रही हूँ ना कि आपके पार्टनर का मन इतना ज़्यादा बेचैन है, इतना ज़्यादा बेचैन कि अपने मन को जो है कंट्रोल में करना इनके बस की बात बिल्कुल भी नहीं है।
ये पर्सन द मून के एनर्जी में है। द मून की एनर्जी यहाँ पे यही दिखा रही है कि आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं आपको खोने से, और आपको एक तरीके से ये रिश्ता आपके साथ न बन पाने का डर इनके जो है दिल दिमाग में बैठा हुआ है। अब ये रिश्ता क्यों नहीं बन सकता है? ये पर्सन और आपके बीच में कोई तीसरा पर्सन हो सकता है जिसकी वजह से ये तीसरा, ये जो रिश्ता है ये नहीं बन सकता है। ये भी एनर्जी क्लियरली दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर को एकदम क्लियर दिख रहा है कि यार ये रिश्ता जो है ना, इस रिश्ते को बनने में थोड़े से इश्यूज़ हैं, थोड़े से प्रॉब्लम्स हैं, बट ऐसा नहीं है कि ये रिश्ता जो है ना हमेशा के लिए नहीं बन सकता है। रिश्ते बनाने के लिए रिश्तों की समझ भी होनी चाहिए, और रिश्तों की समझ उन्हीं लोग को होती है जो कि रिश्ते की कदर करना जानते हैं, रिश्ते की रियलिटी जानते हैं। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को वो रियलिटी बिल्कुल भी पता नहीं है। ये पर्सन बिल्कुल भी नहीं जानते हैं कि ये पर्सन कर क्या रहे हैं, ये पर्सन क्यों कर रहे हैं, ये पर्सन को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। Nothing to worry about, four of cups, okay, nine of swords and है मेरे पास सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स। ओके, आपके पार्टनर अपने मन को हील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, मन को शांत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके पार्टनर का मन बड़ा परेशान है। ये पर्सन आपका ट्रस्ट कैसे जीतेंगे, ये पर्सन अपने आप को कैसे दिखाएंगे कि आप इनके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हो। ये पर्सन आपका ट्रस्ट तोड़ने वाला काम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये पर्सन कैसे दिखाएंगे, ये पर्सन ये ज़्यादा डीपली सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुबह सुबह अफसोस में डूब जाना, सुबह सुबह रोना, सुबह सुबह बहुत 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 ज़्यादा अकेलापन को फील करना आपके पार्टनर की एनर्जी में है। काफ़ी अकेलापन फील करना, और वही है दर्द तकलीफ़ें लगातार आती हैं आती हैं तो जाने का नाम नहीं लेती हैं, वही एनर्जी फील हो रही है। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर और आपके बीच में एक अफसोस वाली चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर को रिग्रेट फील हो रहा है आपके प्रपोज़ल को ठुकरा करके, आपको ठुकरा कर, आपको ब्लॉक करके। कहते हैं ना कि मजबूरियाँ कभी-कभी कुछ हमें ऐसा काम करवा देती हैं जो कि हम करना तो नहीं चाहते हैं, लेकिन सिचुएशन के अकॉर्डिंग हमें करना पड़ता है। तो वही बात हुई है आपके पार्टनर के साथ भी। आपके पार्टनर भी कहीं कुछ चीज़ों को जो है करना तो नहीं चाहते थे, लेकिन फिर भी इनको अनजाने में ही सही लेकिन करना पड़ा। अनजाने में ही सही लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी करनी पड़ी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी करनी पड़ी जो कि अनएक्सपेक्टेड रही हैं।
आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा जो है ना परेशान हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हैं, अंदर ही अंदर जैसे मन बेचैन हो रहा है, अंदर ही अंदर जो है ना तकलीफ़ में जा रहे हैं, एकदम अंदर ही अंदर जैसे कि कहते हैं ना कि जैसे कि समझ ना आना, है ना, तो वो समझ ना आना आपके पार्टनर की एनर्जी में दिख रहा है मुझे। यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने आपका दिल दुखाया है, आपको तकलीफ़ दी है, आपको दर्द दिया है और आपको कहीं ना कहीं इस पर्सन ने अकेला छोड़ दिया है, जानबूझ के अकेला छोड़ दिया है। इस पर्सन को ऐसा लगता है, ठीक है, इस पर्सन को ऐसा लगता है कि मैंने यार जानबूझ के ऐसा कर दिया, जानबूझ के मैंने ऐसे कैसे कर दिया, ऐसा मुझे नहीं करना चाहिए था, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था। और ये पर्सन अनजाने में कर तो गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनका दिल गवाही नहीं दे रहा है। ये पर्सन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, बहुत पेन हो रहा है, लेकिन फिर भी अपने आप को हील करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि तुम टेंशन नहीं लो, तुम टेंशन बिल्कुल भी नहीं लो, सब कुछ सही हो जाएगा, सब कुछ सही हो सकता है। यस, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा अपने आप को जो है ना रिलैक्स करते हुए दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी रिलैक्स एनर्जी में है ये person. Fears of coming together का कार्ड क्यों है एंजल्स, गाइड करें। Six of cups, the world, the lovers. Yes, आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे ये फील होती है जैसे कि देखिए क्या है कि प्यार तो दोनों करते हो और दोनों के अंदर ही सेम फीलिंग्स हैं एक दूसरे के लिए, same feelings same emotions, but वही है कि जब अलग हो गए, डिवाइन ने आपको, एंजल्स ने आप लोग को अलग कर दिया कुछ सिखाने के पर्पज़ से ही, तब इस पर्सन को समझ में आया है आपका प्यार और आपकी रियलिटी। आप इनके साथ रहते थे तो इनको एज अ फ्रेंड ट्रीट करते थे या फिर एज अ पार्टनर ट्रीट करते थे और बहुत ही प्यार से वो ट्रीटमेंट होती थी, बहुत ही प्यार से आपने ट्रीट किया है इस पर्सन को, बहुत ही प्यार से, एकदम से जैसे कि मतलब मन को जीत लिया है आपने इस पर्सन को, इस पर्सन के मन को जीत लिया है आपने। यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, बहुत अंदर से एक कहते हैं ना जैसे कि आ, खुश हो जाना, अंदर से दिल खुश हो जाना, खुशी से झूम उठना, तो वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर। आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा दुखी दिख रहा है, डर में दिख रहा है, ठीक है, डरते हुए आपके पार्टनर मुझे नज़र आ रहे हैं। डर तो इतना ज़्यादा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को अंदाज़ा भी नहीं था कि अचानक से ये चीज़ें हो जाएंगी।
ठीक है, आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपसे बहुत ज़्यादा इनका दिल का रिश्ता है और ये पर्सन उस रिश्ते को कभी भी जो है ना तोड़ तो नहीं सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है कि ये पर्सन तोड़ सकते हैं। ठीक है, जब भी ये पर्सन अपने आप को देख रहे हैं तो इनको ये ज़रूर फील हो रहा है कि ये उस समय ज़्यादा खुश हुआ करते थे जब आप इनके साथ रहे, आप इनके साथ रहे और ये आपके साथ रहे, आप दोनों के बीच में बातें रहीं, आप दोनों के बीच में जो भी फीलिंग्स थे, जो भी इमोशंस थे, वो चीज़ें रहीं। ठीक है, ये पर्सन अब बिल्कुल भी खुश नहीं है, ये पर्सन बिल्कुल भी खुश नहीं है। किस लिए? क्योंकि यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आ, बिल्कुल भी खुश नहीं रहे, क्योंकि जो तकलीफ़ें थी, जो फीलिंग्स थी, वो कहीं ना कहीं वो डिस्टर्ब करने वाली थी, वो रही है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट। और मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आपके और आपके पार्टनर के बीच में यहाँ पे शादी वाला रिश्ता अब तक बन जाना चाहिए था, शादी हो जानी चाहिए थी आप दोनों के बीच में। आपके पार्टनर ये सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यार इतना कितना टाइम लगता है किसी रिलेशनशिप में, इतना टाइम तो नहीं लगना चाहिए। और अब जो है ना इनको बेकरारी हो रही है आपसे मिलने की या फिर आपको प्रपोज़ल देने की। आपके पार्टनर अपने आप को रोक पाना इनके लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा है, क्योंकि ये जो पर्सन है काफ़ी बेचैन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे दिखता है कि इनकी कोई ना कोई मजबूरी ज़रूर है, हो सकता है कि थर्ड पार्टी है, इसी की वजह से आपसे बात ना कर रहे हो, लेकिन दिल कहता है कि बात कर ले, दिल कहता है कि बात कर, तू बात करके तो देख, ठीक है, तू बात करके तो देख, आगे देख क्या क्या होता है। तो इनका दिल कहता है कि तुम बात करो, तुम बात करो, तुम क्यों नहीं बात करो, तुम बात करो। यस, आपके जो पार्टनर है ना फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इनको जो है ना आपके साथ बात करनी है और मिल के बात करनी है, फेस टू फेस बात करनी है। आपकी खूबसूरती आपके पार्टनर को अट्रैक्ट कर रही है, आपके चेहरे का भोलापन महसूस कर रहे हैं ये पर्सन देखते हुए दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है आजकल आपने कोई कलर करवाया है अपने बालों में या फिर फेशियल वगैरह लिया है जिससे आपके चेहरे की चमक और दोगुनी हो गई है। यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को जो है ना यहाँ पे मुश्किल हो रही है आपको इग्नोर करना, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ मुझे यही दिख रहा है सोल कॉन्ट्रैक्ट की एनर्जी है। आपके पार्टनर दिल से तो जुड़ चुके हैं, यहाँ पे इनको फील हो रहा है कि यार मैं तो दिल से जुड़ चुका हूँ उससे, दिल दिमाग में जो है ना मेरे मेरे उसके लिए फीलिंग्स है, मेरे मेरे दिल दिमाग में उसके लिए इमोशनल अटैचमेंट है, ठीक है, और मैं उससे दूर होकर के भी दूर नहीं हो सकता, कैसे दूर होऊंगा मैं।
कैसे मैं उससे बात करूँगा, कैसे मेरे दिल की फीलिंग्स, मेरे दिल के इमोशंस। ये जो पर्सन है ना आपके साथ सोल कॉन्ट्रैक्ट यानी कि आपके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं, इक्वल गिव एंड टेक करना चाहते हैं, रिश्ते को सही करने के लिए जो ये कर सकते थे वो ये करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनके सामने दो रास्ते खुले हैं, यानी कि क्रॉस रोड है इनके सामने, और क्रॉस रोड पे ये पर्सन इस तरीके से खड़े हुए हैं, इस तरीके से खड़े हुए हैं कि इनको चूज़ करने भी नहीं आ रहा है कि ये पर्सन चूज़ कैसे करे। क्रॉस रोड पे बहुत ज़्यादा खड़े हो गए हैं ये पर्सन और इनको कोई आइडिया नहीं है कि ये क्रॉस रोड जो है क्या क्या दिखा रहा है, क्या क्या दिखाएगा आगे जाके, कुछ समझ में नहीं आ रहा आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर को बहुत तकलीफ़ हो रही है, बहुत दर्द हो रहा है। आपके पार्टनर अपने आप में काफ़ी खालीपन में हैं, काफ़ी अकेलेपन में हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हैं आपके पार्टनर कि ये बातें बनाने को चलो तो बातें बिगड़ सी जाती हैं। क्यों बातें बिगड़ सी जाती हैं? बातें तो बननी चाहिए, बातें बिगड़ क्यों जाती हैं? सो, आपके पार्टनर का जो है ना ये पर्सन सोच सोच करके परेशान है कि मैं बातों को बनाना चाहता हूँ जहाँ पे, वहाँ पे ये बातें क्यों नहीं बन पाती हैं, ठीक है, वहाँ पे ये बातें क्यों नहीं बन पाती हैं। अब ये जो पर्सन है यहाँ पे इनको फील हो रहा है कि अरे यार मुझे तो प्यार मिलना चाहिए ना, मैंने प्यार दिया है तो मुझे भी प्यार मिलना चाहिए, मुझे प्यार बिल्कुल भी मिलना चाहिए, एकदम से मिलना चाहिए, ऐसे कैसे मिल नहीं मिलेगा, है ना। आपके पार्टनर का मन कहता हुआ दिख रहा है कि यार तुम्हारा प्यार कहीं और तो नहीं दिया जा रहा है, किसी और को तो नहीं दिया जा रहा है। आपके पार्टनर के दिल दिमाग में जो है ना ये सारी बातें भी आती हुई दिखाई दे रही हैं कि कहीं ये जो प्यार है किसी और में बांटा तो नहीं जा रहा है, यानी कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में कोई थर्ड पार्टी तो नहीं आ गया है, यानी कि इनसिक्योरिटी फील हो रही है आपके पार्टनर को, पूरी तरीके से इनसिक्योर फील कर रहे हैं, एकदम से पूरी तरीके से इनसिक्योर फील कर रहे हैं। और इनको ऐसा लगता है जैसे कि ये क्या है, ये क्यों हो रहा है, मेरा हक किसी और को क्यों दिया जाए। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा सोच समझ उलझन में पड़े हुए हैं और इनको ये भी लग रहा है कि यार जो प्यार मेरा है वो मेरा रहना चाहिए, है ना, जो प्यार मेरा है वो मेरा रहना चाहिए, लेकिन वो प्यार मेरा है ही नहीं। वो ऐसा लगता है जैसे कि वो मुझे झेल रहा हो या झेल रही हो, क्यों हम दोनों के बीच में क्या हो रहा है ये कुछ आइडिया नहीं लग रहा है मुझे, क्यों ऐसी चीज़ें हो रही हैं, क्यों हम दोनों के बीच में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्यों आ रहा है, कुछ भी आइडिया नहीं है, कुछ भी आइडिया नहीं। ये पर्सन साफ सीधी सी बात कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मुझे उसके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू करना है, मुझे उसके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू करके अपने रिश्ते को आगे लेके जाना है और आगे कुछ इस तरीके से लेके जाना है कि मतलब आ, कहते हैं ना कि जैसे कि इस रिश्ते को कहीं आगे तक लेके गया है ना ये पर्सन, तो आगे का क्या होगा फ्यूचर, इस पर्सन को ये भी सोच करके काफ़ी तकलीफ़ हो रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इनको क्लैरिटी क्लियर दिख नहीं रहा है कि फ्यूचर है भी कि नहीं है, ठीक है ना। सो यहाँ पे ये मुझे नज़र आ रहा है आपके पार्टनर की एनर्जी में। चलिए अब आपके पार्टनर का डिसीज़न देख लेते हैं कि डिसीज़न क्या हो सकता है आपके लिए इस रिश्ते के लिए। सो चलिए कार्ड्स निकालते हैं। डिसीज़न क्या हो सकता है मेरे व्यूवर्स के पार्टनर का, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें angels. Okay, five of cups, hmm, three of cups, okay, the fool की एनर्जी है, seven of swords, the emperor, four of wands, wow क्या बात है। Bottom of the deck, eight of coins, very nice. So यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर का एक्शन जो है ना बड़ा मेहनताना लग रहा है, बहुत मेहनत करने वाले हैं आपके पार्टनर। तो आपके पार्टनर जी तोड़ इस बार मेहनत करने वाले हैं आपका ट्रस्ट जीतने के लिए, आपका प्यार जीतने के लिए, आपके प्यार को अपना बनाने के लिए ये पर्सन पूरी तरीके से रेडी होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर तो आपको पाने के लिए हर तरीके से जो है ना मेहनत करने वाले हैं, हर तरीके से। मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर जो है ना आपके साथ रह करके रिलेशनशिप में आपके साथ आते हुए दिखाई दे रहे हैं और मैं देख पा रही हूँ कि आपका ट्रस्ट जीतने की ये, जैसा कि मैंने कहा कि भरपूर कोशिश करने वाले हैं। सो यस, आपका ट्रस्ट तो ये पर्सन जीतने ही वाले हैं, एकदम से ट्रस्ट जीत करके तभी जो है ये पर्सन आगे बढ़ने वाले हैं। मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि ट्रस्ट जो है ना ये पर्सन जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं बहुत ज़्यादा, है ना। आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे ये भी फील होती है जैसे कि आपके पार्टनर थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी में है। हम्म, क्लियर है कि ये पर्सन एक्शन लेने वाले हैं, डिसीजन लेने वाले हैं। क्लियर वे में दिख रहा है कि ये पर्सन एक्शन डिसीजन लेने वाले हैं और यहाँ पे एक्शन डिसीजन लेने के बाद से इसका परिणाम क्या होगा आपके पार्टनर को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है।
हालांकि ये पर्सन सोच करके काफ़ी तकलीफ़ में है, काफ़ी दर्द में है, काफ़ी पेन होता हुआ दिख रहा है और कहीं ना कहीं ये जो पेन है ना, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है आपके पार्टनर को। देखिए ये पर्सन काफ़ी स्ट्रिक्ट डिसीज़न लेने वाले हैं आपके लिए, इस रिश्ते के लिए, और एकदम लॉयल हो करके ये पर्सन डिसीज़न लेने वाले हैं। इनके डिसीज़न लेने की वजह से बहुत लोगों को परेशानी होगी, हो सकता है इनकी फैमिली को भी परेशानी हो, ऐसा मुझे फील होता है। ये पर्सन आपके लिए शादी का रिश्ता जो है ना लेकर के आने वाले हैं। यस, इनका अंतर्मन कहेगा कि तुम शादी करो क्योंकि तुमने वादे किए हैं, तुमने वो सारी चीज़ें की हैं जो कि जो कि तोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है, ठीक है। तो तुम्हें वो शादी करनी होगी या फिर कहें तो उसके साथ फ्यूचर अपना बनाना होगा। तो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपसे जो है ना, आपको जो है ना एक तरीके से मैं कहूँगी कि आपसे शादी करना ही चाहते हैं, एकदम करना ही करना है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, करना ही करना है। यहाँ पे ये पर्सन का डिसीजन क्लियर वे में दिख रहा है कि ये पर्सन आपके तरफ आएंगे और स्ट्रिक्टेड, स्ट्रिक्ट डिसीजन लेकर के आएंगे, ठीक है। ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे। तो चलिए फिर रीडिंग को करते हैं ख़त्म, मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।